यहां पर लिखा हुआ है O Verify Unpassive KYC with AI Powered by Unpassive 2024 और यहां पर मेनू बार में Home, CEO Service, Content Writing, Blog Unpassive, Technology, Currency, Converter, Contact और About Us का बटन दिया गया है और जब हम इस Unpassive आले आप्शन पर क्लिक करते हैं Unpassive आले आप्शन पर माउस का कल्सर लेके जाते हैं तो यहां पर Unpassive एप लिखा हुआ है यहां पर Unpassive वीडियो लिखा हुआ है यहां पर Unpassive ब्लॉग लिखा हुआ है और इस Unpassive ब्लॉग में ही कई सारे आप्शन दिये गये हैं जिसमें Payment and Commissions है इस तरह से कुल तीन आप्शन आप्शन ब्लॉग बाले में दिया गया है नीचे में Unpassive अप्डेट है और उसमें भी कुछ आप्शन दिये गये हैं जिसमें Unpassive 360 अप्डेट टूडे लिखा हुआ है Unpassive 360 अप्डेट है Unpassive 360 अप्डेट है इस तरह से इसमें भी कुछ आप्शन दिये गये हैं उसके बाद नीचे में है Unpassive AI Power तो इस तरह से यहां पर इस वेबसाइड में Unpassive नाम से एक काटेगरी बना दिया गया है और इस वेबसाइड का नाम है NQCEO Service और जब हम इस पेज को स्क्रोल करते हैं तो यहां पे Unpassive लिखा हुआ Unpassive का लोगो नजर आएगा तो O Verify Unpassive KYC with AI Powered by Unpassive 2024 इस तरह का कीवर्ड यहां पर लगाया गया है O Verify Unpassive KYC with AI Powered by Unpassive यहां पर Unpassive का लोगो लगाया गया है यानि Unpassive O Verify से Related कई सारे कीवर्ड को यहां पर एड किया गया है साथ ही Unpassive का लोगो भी यहां पर लगाया गया है इस तरह के कई ऐसे website है या फिर इस तरह के कई ऐसे website का page है जो O Verify Unpassive कीवर्ड को यूज कर रहा है जैसा कि हम सब को पता है कि OnPassive का KYC सिस्टम O-Verify आने वाला है और लोग O-Verify OnPassive कीवर्ड को Google में सर्च कर रहे हैं जिसके कारण O-Verify OnPassive कीवर्ड गूगल में popular होता जा रहा है और O-Verify OnPassive कीवर्ड को popular होता देख अफलियेटर्स अपनी वेपसाइट में इस तरह का कीवर्ड को यूज कर रहे हैं जिससे जब भी कोई यूजर O-Verify OnPassive कीवर्ड को गूगल में सर्च करता है तो सर्च लिष्ट में उसका वेपसाइट आ जाता है और कोई भी अफलियेटर्स यही चाहता है कि उसका वेपसाइट किसी भी कीवर्ड के द्वारा गूगल सर्च में आ जाए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वेपसाइट का नाम है NQ CEO सर्विस यानि इस वेपसाइट के द्वारा CEO सर्विस का अफलियेट मार्केटिंग किया जाता है लेकिन इस पर O Verify On Passive कीवर्ड को इस्तिमाल करके इस वेपसाइट को गूगल सर्च में लाया गया है जब आप गूगल में O Verify On Passive को सर्च करेंगे तो सर्च लिस्ट में यह वेपसाइट नीचे में दिखाई देने लेगा जब आप नीचे की और स्क्रोल करेंगे तो यहाँ पर गूगल सर्च लिस्ट के पहले पेज पर यह वेपसाइट दिखाई देने लेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है nqceoservice.com और जब हम इस वेपसाइट पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने की बाद हम सिधा nqceoservice वेपसाइट पर चले जाते हैं और यह कुछ इस तरह से लोडिंग लेता है और यहाँ पर o verify on passive keyword लिखा हुआ नजर आ जाएगा और यहाँ पर केवाईसी विथ AI powered by on passive 2024 लिखा हुआ है यानि o verify on passive keyword गूगल में इतना सर्च किया जा रहा है कि यह keyword popular हो गया है यदि आप on passive के अफलियेटर्स हैं या फिर on passive के यूजर हैं तो आपको अपने ecosystem profile का किवाईसी करने के लिए किसी अन्य website पर विजिट करने की जरूरत नहीं है जब on passive का किवाईसी सर्विस o verify को launch किया जाएगा तो उस website का link ecosystem के profile में add कर दिया जाएगा जिस पर click करके आप अपने ecosystem profile का किवाईसी कर सकेंगे ecosystem profile का किवाईसी करने के लिए आपको किसी अन्य website पर विजिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगा तो उमीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हम नीचे कोमेज में पूछ सकते हैं